हेलो फ्रेंज नमस्कार कैसे आप लोग मैं ऐसा करता हूँ कि आप लोग ठेकी होंगे आज में बात करने वाले हैं अपने ग्राम पंचायत का नक्सा कैसे देखें तो फ्रेंज अभी तक में चैनल को सुस्क्राइब एंड लाइक नहीं किये हैं तपिज लाइक कर दें और ग्रम पंचायद में जभी भी नापी कराना होता है तो हमें किसी से नकसा चार्ज देखर लेना पड़ता है तो उस महाँ पर चार्ज कुछ इस परकार रहता है या 400 या 500 रोज दे का हमें चार्ज देना पड़ता है कभी-कभी तो ऐसा होता है कि अगर आपके जमीन में विवाद चल रहा है तो दो से तिन दिन चार दिन का नक्षा का जरूरत रहता है और उस समय आपको नक्षा का चार्ट ही चार से पांसोर ब्यार देना पड़ता है अब आप खुद के मुवाईल से सरकारी नक्षा देख सकते हैं तो अपना फॉन उठाईए और प्लेयर स्टोर में क्लिक किजिए क्लिक करने के बाद सर्च बॉक्स में लिखना है सर्च लेंड सर्च लेंड जैसी क्लिक किजिएगा उस इस तरह का पेज आप लोगों को आ जा करना है इस पेडिक करेंगे कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा आने के बाद फ्रेंड्स इसे इस्टॉल आप कर लीजेगा मैं यहाँ पर इस्टॉल कर रखा हूँ इसलिए हम मैं इसे ओपन करूंगा ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आप लोगों को खुलका आ फ्रेंड्स इसमें बहुत सारा फीचर दिया गया है इस परकार है मैं यहाँ ततकाल में आप लोगों को नकसा दिखाना है तो फ्रेंड्स आपको भू नकसा देखे पर क्लिक करना है तो फ्रेंड्स यहाँ सारा राज दिया गया हुआ है अब जिस भी राज से बिलों कर रह तततकाल में मैं उत्तर परदेश का देखना चारा हूँ तो उत्तर परदेश पर क्लिक करेंगे तो नक्सा खुल गया हुआ है उस इस तरह का नक्सा है तो फ्रेंड्स यहां पर थिरी डॉट पर क्लिक करना है थिरी डॉट पर जैसी क्लिक करेंगे यहां अपना estate सेलेक करना है जिला सेलेक करना है तहसिल सेलेक करना है और गाउं सेलेक करना है ता आप जो भी गाउं है वह अपना सेलेक करने जो भी तहसिल है वो सेलेक करने जो भी जिला है वो सेलेक करके और यहां बैक आजाना है यह देखिए इस तरह से आप अपना गाउं का नक्सा देख सकते हैं अपने जमीन का नक्सा देख सकते हैं